हेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है फ्रेंज आज हम सीखेंगे यह डिजाइन इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं लेडी में जैंस में हाफ स्वेटर में या फुल स्वेटर में किसी भी प्रोजेक्ट में आप इस डिजाइ को डाल सकते हैं इस तरह से बन क्या था फ्रेंज से चार वोकर डिजैन है और आठ फंदों में डिजैन बनना है कि आई ये सीखते हैं कि डिजैन की फ़स्ट रोग शुरू करते हैं फ़स्ट रोग में इस्ता फंदा है इसको हम बना लेंगे एक फंदा इसता है इसको हमने सीदा बना लेना है इसके बाद आठ फंदे उल्टे बना लेना है एक दो टीन चार पांच छे साथ आठ यहांसे हम एक एस्ता फंदा बनाएंगे उसके बाद हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं आठ फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ पूरी रो उल्टे बना के कम्प्लीट कर लेंगे रॉंग साइट, हर बार हमने उल्टा उल्टा बना के कम्प्लीट कर लेना है सेकंड रो भी हमारी यहाँ पर कम्प्लीट हो चुकी है डिजैन की थार्ट रो ऐसना फंदा है इसको हमने सीधा बना लेना है अब क्या करना है थार्ट रो में हमने इन चार फंदों को सीधा बना लेंगे एक, तो, तीन, चार इस तरह से लेना है इस तरह से लेना है जैसे हम सीधा बनाते हैं तो हम इस तरह से इसको इस तरह से हमने सारे फंदे लेना है चार उसके बाद हमने चार फंदों के चार फंदे बना लेना है एक बार ऐसे लेंगे एक बार हम इस तरह से आगे धागा घुमाएंगे फिर एक बार और हम इसको सीधा बना लेंगे इस तरह से धागा अपनी तरफ रखेंगे आप इसको हमने उल्टा बना लेना है वापस हमारे चार फंदे बन गए हैं धागा आगे की तरफ रखेंगे 8 फंदा सीधा 1,2,3,4,5,6,7,8 यहाँ फिर हमने 8 फंदे उल्टे हैं उल्टे के पहले हमने 4 फंदे सीधे बना लेना है इसके बाद वापस इन 4 फंदों का हमने 4 फंदा बना लेना है इस तरफ एक बर हम ऐसर लेंगे एक बर धागा आगे की तरफ रखेंगे एक बर और सिधा बना लेंगे इन 4 फंदों को तो तीन फंदे हो गए एक बर धाग अपने तरफ ले के उल्टा बना लेंगे तो हमारे वापस चार फंदे बन गए हैं सीधा फंद हरं सीधा बना लेंगे यहाँ पर हमारे डिजएन की थारे़ खोनं 설 लेंगे झाल झाल फोर्द रोबी यहां पर हमारी कम्प्टीट हो चुकी है और हमारा एक डिजैन यहां पर कम्प्टीट हो गया है आप देख सकते हैं यहां पर हमारा एक डिजैन कम्प्टीट हो चुका है अब हमने दूसरे डिजैन बनाना दूसरे डिजैन बनाने के लिए क्या करना है हमने प ंचा अब यहां पर हमने क्या करना है यह दीख रहा है एक दो लीज जिसमें हमने फ्लावर बना रखा है यह अब इसके अपर से हम से उल्टे फंदे बनानाना है imagery 2 3 4 फंदे फ्लावर के उपर से और यहां पर 4 फंदे पांच च्छे साथ आठ ताक आगे की तरव रखेंगे अब यहां पर हमारे आठ फंदे बन गए हैं चार फंदे हमने फ्लावर के उपर से बनाए चार फंदे यहां बनाए आठ फंदे हमारे बन चुके हैं अब यहाँ पर आठ भंदा हमने सीधा बना लेना एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अभी फ्लावर दिख रहा है अब इसको हमने इन चारों को हमने उल्टा बना लेना है एक दो तीन चार इन दोनों फंदो को सीधा बना लेंगे सेकंड रो पूरी रो उल्टा उल्टा बना के कम्प्टीट कर लेंगे किसी भी प्रोजेक्ट में आप इस टीजेंट को डाल सकते हैं यहां पर हमारी दूस्सी टीजेंट की सेकंड रो भी कम्प्टीट हो चुकी है कि अब थार रो में पूर अकुंद कर लें इनको थो हमने सिधा बना लेना है एक जितने भी फंदे सीधे देख रहे हैं इसको हम सीधा बना लेंगे अब यहां पर आट रो उल्टे हैं ता उल्टे रोब में हमने क्या करना है फ्रश्ट के चार रो सीदे बना लेंगे और इन चारों को हमने वापस चार बनाना ए इस तरह से इस तरव से हमने 4पन्दे के 4 पन्दे बना लेना एक बार ढगा आगे की तरव रखेंगे एक बार और इस तरव से हमने सीधा बना लेना है इसको एक बार अपनी तरफ धागा रखेंगे फिर इसको हमने उल्टा बना लेना है तो वापस हमारे 4 फंदे बन गए हैं धागा आगे की तरफ रखेंगे यहां पर एक 8 फंदे सीधे बना लेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, धागा आगे की तरब रखेंगे यहाँ पर हमारे फंदे नहीं है तो इसको हम पूरी सिधा बना लेंगे इधर आठ फंदे नहीं है यहाँ पर हमारे एक, एक, तूर, तीन, चार फंदे तो यहाँ पर मैंने पूरा सिधा बना लिया है रांग सेट, फोर्ट रो डिजैन की पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएके कम्प्लीट कर लेंगे फोर्ट रोकर डिजैन और फ्रेंड से और इसे बनाना काफी आसान है किसी प्रोजेक्ट में आप इस डिजैन को डाल सकते हैं यह इस तरह से बन के आएगा फ्रेंड से और पूरा बन की इस तरह से दिखेगा थेंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के सान